ओके या मनोज जी, बहुत बहुत स्वागत है आपका इस कन्वर्सेशन में। फिल्म आ रही है आपकी sarkar 3। ये जो दो फ्रेंचाइजी पहले से रिलीज हो चुके हैं, उन फ्रेंचाइजी में से ये sarkar 3 कितनी अलग होगी?
आ, दूसरी वाली मैंने, मैंने भी नहीं देखी थी, लेकिन आ, मैं ये कह सकता हूँ कि आ, जिस तरह की स्क्रिप्ट ये है और ज-, आ, जिस तरह से ram gopal varma ने, आ, after such a long gap he found a new way of, uh, doing, doing this film. So एक, एक नए तरीके से, आ, एक नया ram gopal varma आपको, आपको इस फिल्म में देखने को मिलेंगे। And I really believe that you know if, if your director is, uh, coming up with something really interesting and exciting, everything looks very, uh, promising. So, uh, this time Ram Gopal Varma is going to be the reason for all of you to go ahead and watch the film.
काफ़ी लंबे समय बाद अगर देखा जाए तो ram gopal varma भी एक बड़ी फ्रेंचाइजी, मतलब इनके साथ, अ, sarkar के साथ एक कमबैक कर रहे हैं, आप भी उनके साथ कमबैक कर रहे हैं, कर, तकरीबन 15 साल हो चुके हैं, क्या वजह रही इतने लंबे?
नहीं, अब हम लोग, अ, अ, वजह क्या रही, अ, उस पर हम नहीं जाएंगे, लेकिन ये है कि मैं काफ़ी सालों से सोच रहा था कि रामू के साथ काम करना है और इस तरह का कुछ इंटरेस्टिंग आया नहीं था। अ, इस बार जो है जब मु-, मुझे फ़ोन आया तो, अ, पहली बात तो मैंने फिल्म को हाँ, हाँ इसलिए की क्योंकि राम, ram gopal varma के साथ काम करने का मौका लग रहा था, और दूसरा ये भी था कि, अ, एक बहुत ही इंटरेस्टिंग कैरेक्टर उन्होंने मुझे फ़ोन पे बताया और मैंने स्क्रिप्ट कभी मांगी नहीं आ-, आज तक ram gopal varma जी से, और आगे भी नहीं मांगूंगा और इस फिल्म के लिए भी नहीं मांगी। सिर्फ उन्होंने कैरेक्टर बताया और मैंने हाँ कर दिया। अ, <clears throat> मुझे, अ, चौथे या पांचवें दिन मुझे पता चला कि मेरा काम खत्म हो गया। Then, then I realise that it's a special appearance. So आप ये सोच सकते हैं कि मेरा और ram gopal varma के बीच का ता-, तालमेल और संबंध कैसा है, जहाँ पे हम एक दू-, मैं उनसे ज़्यादा सवाल नहीं करता हूँ, वो जो कहते हैं बस करता हूँ।
लेकिन एक वक्त ऐसा भी आया होगा जब आपने उम्मीद छोड़ दी होगी कि आरजीवी के साथ फ्यूचर में कभी काम करने का मौका मिलेगा, लेकिन
नहीं, नहीं, हम लोगों के बीच में काफ़ी डिफरेंसेस रहे, डेफिनेटली हम लोग काफ़ी लड़ते रहे एक दूसरे से, आ, काफ़ी डिसएग्रीमेंट्स रहे, लेकिन, आ, वक्त के साथ आदमी, आ, आ, बदलता है, ज़्यादा मैच्योर होता है। हम दोनों मैच्योर हुए और आज, आ, आ, ये फिल्म सबूत है कि हम दोनों एक दूसरे के साथ काम करने के लिए हमेशा तैयार हैं।
सत्या में आपने उनके साथ काम किया, sarkar 3, कितना बदलाव आप देखते हैं उनके अंदर एज अ डायरेक्टर, और उनके साथ कम-, काम करना एक एक्टर के लिए कितना एक्सप्लोर करना हो जाता है?
वो एक्टर को बहुत ज़्यादा छूट देते हैं, वो अपनी तरफ से जितना रेफरेंसेस हो सकता है, जितनी सारी चीज़ें होता है वो बता देते हैं। उसके बाद वो चाहते हैं कि एक्टर उनको सरप्राइज़ करे, और ख़ास करके मेरे, मेरे साथ में उनकी उम्मीद रहती है कि मनोज कुछ नया लेके आएगा। तो <clears throat> अपना सब कुछ बताने के बाद वो मुझ पर पूरी तरीके से भरोसा करते हैं और शूटिंग के दिन ही दिन हम लोग, अ, स्ट्रेट अवे मिलते हैं। उसके बाद जो होता है हमेशा से, अ, मैंने उनके साथ से साथ में बहुत सारी फिल्में की हैं। अ, उनका बताने का तरीका ऐसा होता है, उनके स्क्रिप्ट में कुछ ऐसा मटेरियल होता है कि मुझे उसको परफॉर्म करने में बड़ी आसानी होती है।
जी, इस फिल्म के अंदर आप एक निगेटिव कैरेक्टर के साथ आप लौट रहे हैं।
नेगेटिव नहीं है जी, नेगेटिव नहीं है, सिर्फ ये है कि वो बहुत ही ऑनेस्ट आदमी है और एम्बिशियस भी है, फायरी है, लेकिन वो सरकार के ख़िलाफ़ है और सरकार की ज़्यादतियों के ख़िलाफ़ है, तो मैं उसको नेगेटिव नहीं कहूँगा।
एक ओके, तो एक उनकी एक सोच है मतलब कि इस हिसाब से होना चाहिए।
जी जी जी।
ओके, बिग बी जो हमारे सदी के महानायक है, उनके साथ काम करना आपका कितना कैसा अनुभव रहा?
जी।
आप कई बार भी काम कर चुके
मैं बहुत बार काम कर चुका हूँ अमित जी के साथ में और एक मौका सरकार में भी मिला। मेरे मेरा उनके साथ में सिर्फ, जैसे मैंने कहा कि मेरा एक छोटा रोल है, उस छोटे रोल में एक दिन का काम था मेरा अमित जी के साथ में, बहुत ही बढ़िया रहा और अच्छा, एक अच्छी ताल्लुकात हैं हमारे, अच्छे संबंध हैं। आ, आ, मैं उनकी बहुत इज़्ज़त करता हूँ और मैं जो काम करता हूँ उनको पसंद आता है, उस पर हम लोगों की बहुत बहुत बातचीत होती है। अब बस बहुत अच्छा रहा। मैं तो यही कहूँगा कि चार फिल्में की हैं और चारों फिल्मों में मेरा अनुभव जो है अमित जी के साथ काम करने का बहुत ही अच्छा रहा।
हैं। एक तरफ आप अमित जी के साथ काम करते हैं और अपकमिंग जो नए कलाकार हैं उनके साथ आप काम करते हैं। ये जब आप नए कलाकार के साथ आप काम करते हैं तो ये आप किस तरह फील करते हैं एज एन एक्टर? कितना आप बदलाव देखते हैं और क्या-क्या आप खुद भी पर्सनली उनसे सीख भी लेते हैं?
नहीं नहीं, मैं हर हर कोई, हर एक्टर जो उनके साथ काम करता होगा कुछ ना कुछ उनसे सीखता होगा, लेकिन जब जो सबसे बड़ी चीज़ है सीखने वाली कि वो चालीस पैंतालीस साल काम करने के बाद भी वो किसी भी शॉट को, किसी भी फिल्म को कभी भी हल्के में नहीं लेते हैं।
जी।
बहुत ही प्रोफेशनल हैं, बहुत ही फोकस्ड हैं। <clears throat> वो वो चीज़ सीखने लायक है उनसे।
ओके, और मैं आपसे ये जानना चाहूँगा, आपकी जो अपकमिंग फिल्म आ रही है अय्यारी, उसमें if I am not mistaken Sidharth Malhotra उसमें काम कर रहे हैं, तो उनके साथ काम करना, आ, आप उनके साथ काम करने का कितने एक्साइटेड हैं और क्या उम्मीद है?
मैं काफ़ी एक्साइटेड हूँ। मतलब सिद्धार्थ मल्होत्रा आज के सबसे सॉर्ट आफ्टर फेस हैं और काफ़ी जितनी फिल्में की हैं उनमें बहुत सारी फिल्में, सफल फिल्में दी हैं उन्होंने, तो उनके साथ काम करने का अनुभव बहुत अच्छा रहेगा और ये अपने आप में एक इज़्ज़त की बात है कि उनके साथ काम करने का मौका लग रहा है। और दूसरी बात ये कि नीरज पांडे जी की फ़िल्म है जिनकी मैं बहुत इज़्ज़त करता हूँ, और <clears throat> वो बे, बेमिसाल डायरेक्टर हैं और राइटर हैं, बहुत अच्छे प्रोड्यूसर भी हैं और वो एक तरह मेरे बहुत अच्छे दोस्त भी बन चुके हैं। हमारा हमारी एसोसिएशन की शुरुआत हुई थी जब उनकी वेडनेसडे फिल्म रिलीज़ हुई थी, तब मैंने उनको फ़ोन किया था और फिल्म की तारीफ़ भी की थी और मैंने काम भी मांगा था उनसे।
जी।
और <clears throat> वहाँ एक डायरेक्टर एक्टर से अब हम दोस्ती की तरफ जा चुके हैं और एट द सेम टाइम मैं उनकी इज़्ज़त इसलिए करता हूँ जब कि क्योंकि हमारे इंडस्ट्री में बहुत ही कम ऐसे प्रतिभावान, ऐसे इतने टैलेंटेड डायरेक्टर राइटर हैं जो नीरज पांडे की तरफ से होंगे।
आ, आपकी फिल्म के एक डायलॉग।
प्रोमो में मैंने देखा, एक डायलॉग पर मैं जाना चाहूँगा। ये डायलॉग है कि पॉलिटिक्स में गुंडागर्दी अगर ना हो तो पॉलिटिक्स नहीं होती। ये अपने आप में काफ़ी सोचने वाली बात है। मैं आपसे जानना चाहूँगा पर्सनली कि क्या गुंडागर्दी के बगैर भी पॉलिटिक्स चल सकती है कि नहीं? आपसे
नहीं, खैर मेरा डायलॉग नहीं हो सकता इस फिल्म में, कुछ और डायलॉग है <clears throat> क्योंकि पॉलिटिक्स में गुंडागर्दी के ख़िलाफ़ है मेरा कैरेक्टर।
जी।
तो वो पॉलिटिक्स अगर जहाँ पर है वहाँ पे बिल्कुल गुंडागर्दी नहीं होनी चाहिए। राजनीति में गुंडों के लिए कोई जगह नहीं है, गुंडों की जगह जे, जेल में है।
हम्म।
राजनीति में अच्छे लोगों की ज़रूरत है, अच्छे ईमानदार लोगों की ज़रूरत है, जो देश के बारे में सोचें, देश के प्रत्येक नागरिक के बारे में सोचें, और हमारी सरकार वो काम कर रही है।
हम सभी जानते हैं आप कितने संघर्ष के बाद आप फिल्म इंडस्ट्री में आपने कदम रखा है, फिर भी कई ऐसे युवा हैं जिनको सही रास-, रास्ते नहीं मिल पाते और नाम नहीं बना पाते फिल्म इंडस्ट्री में, कहीं ना कहीं खो जाते हैं। हमने ये सुना है कि आप, आप, आपने कुछ सोचा है उनके लिए, कुछ करना चाहते हैं ताकि युवा, अ, युवा को बढ़ावा मिले फिल्म इंडस्ट्री में।
नहीं, मैं चाहता हूँ कि देखिए <clears throat> हर कोई जो फिल्म मुंबई शहर आता है वो आ, ऐसा नहीं कि बहुत ही प्रतिभावान होता है। मेरा अपना मानना है कि जो जिसमें भी प्रतिभा है उसको एक आ, आ, सस्ती से सस्ती जगह मिले जहाँ पे वो एक्टिंग को एक बतौर क्राफ्ट के तौर पे, एक तकनीक के तौर पे, एक स्किल के तौर पे सीख सकें।
हम्म। हम्म।
आ, क्योंकि <clears throat> जब आपका कोई अपना माई बाप नहीं होता इस शहर में या इस इंडस्ट्री में, तो एक चीज़ जिस पे बहुत मेहनत करने की ज़रूरत होती है वो है आपका अपना क्राफ्ट, आपकी अपनी तकनीक।
जी।
जो अमूमन जो न्यू कमर है इस बात को भूल जाता है कि आपका अपना जो सबसे बड़ा मेंटोर और सबसे बड़ा गॉडफादर है वो आ, वो आपकी कला है। तो उसको सीखने के लिए आपको जितनी जितनी मेहनत कर सकते हैं आप सीखिए, ताकि आ, ताकि आप दूसरे लोगों से कम्पीट कर सकें, दूसरे जो लोग जिनके पास अवसर बहुत ज़्यादा है उनसे आप कम्पीट कर सकें। बिना आ, आ, उस कला को सीखे हुए आप उनसे कम्पीट नहीं कर पाएंगे, भाग्य के सहारे कब तक चल पाएंगे। तो उसके लिए एक वर्कशॉप करना, उसके लिए किसी अच्छे इंस्टीट्यूट में जाना, किसी अच्छे स्कूल में जाने की कोशिश करना, जितना वर्कशॉप, जितने डायरेक्टर्स, थिएटर डायरेक्टर के साथ काम कर सकें उतना काम करना, ये सब बहुत ज़रूरत होती है।
मनोज जी, हाल ही में आपने, अ, अपनी इच्छा भी जताई थी कि एक फिल्म इंस्टीट्यूट, अ, जैसे कि बिहार या झारखंड जैसे शहरों में।
नहीं, मैंने ये रिक्वेस्ट किया है, आ, मैं हमेशा करता रहता हूँ कि बिहार झारखंड के जो आ, सरकारें हैं कि उनको एक, एक फिल्म इंस्टीट्यूट जो कि गवर्नमेंट स्पॉन्सर्ड हो वैसे खोलने की ज़रूरत है, जिसमें कि आ, लोगों को आ, फिल्म तकनीक और और फिर या थिएटर, इन सब चीज़ों की एजुकेशन दी दी जा दी जा सके। क्योंकि बारहवीं के बाद अलग अलग क्षेत्र के में बहुत सारे इंस्टीट्यूट खोले हुए हैं और फिल्म एक अपने आप में एक बहुत बड़ी इंडस्ट्री है, थिएटर एक अपने आप में बहुत बड़ा माध्यम है। इनके लिए हम कभी इंस्टीट्यूट नहीं खुलते खोलते हैं, इनको हम कभी सहारा नहीं देते, इनको हम सपोर्ट नहीं करते हैं, इन इनमें जाने वाले बच्चों के लिए हम कोई रास्ता नहीं दिखा रहे हैं। तो इस इस दिशा की तरफ भी सोचने की ज़रूरत है।
अ, मनोज जी, अगला सवाल मैं आपसे करना चाहूँगा। उम्मीद करता हूँ कि आप उसका स, स, उस सवाल का आप जवाब देंगे, क्योंकि फिल्म रिलीज़ हो रही है सरकार, पॉलिटिक्स से रिलेटेड है। अ, आप जिस क्षेत्र से बिलोंग करते हैं उस क्षेत्र की राजनीति से हम देख रहे हैं कि कुछ बड़े नेता उन उनकी तरफ से एक आपत्तिजनक अपडेट्स आ रहे हैं। इस तरह की जब आप खबरें आप जब सुनते हैं तो आप, आप क्या फील करते हैं?
पता नहीं मैं आप क्या कह रहे हैं, क्योंकि मैंने कोई अपडेट पढ़ा नहीं।
हाल ही में जो लाल लालू प्रसाद जी का जो जी।
जी, मैंने मैंने पढ़ा नहीं। जी।
और एक आखिर में आपसे एक सवाल करना चाहूँगा, ram gopal varma जो हैं वो ट्विटर पे काफ़ी चर्चित है, उस विषय पर आप कुछ कहना चाहेंगे?
और ram gopal varma जी ट्विटर के रॉक स्टार हैं, सुपरस्टार हैं। आ, वो जो ट्वीट करते हैं उससे लोगों में काफ़ी खलबली मचती है, काफ़ी डिबेट होते हैं। आ, और मुझे पता है कि ram gopal varma जी जो हैं दुस्साहसी आदमी हैं, फियरलेस आदमी हैं, उनको फ़र्क नहीं पड़ता है <laughs> लेकिन वो ram gopal varma जी हैं और ऐसे ही हमेशा रहे हैं, तो और अभी भी वैसे ही हैं और उनको अपने राय रखने का पूरा प्रजातांत्रिक अधिकार है। मैं क्या कहूँगा इसमें, ज़रूर ज़रूरी नहीं है कि मैं उनके हर बात से सह, मेरी सहमति हो या ज़रूरी नहीं है कि हर बात से मेरा डिसएग्रीमेंट हो।
जी।
जो वो कर कह, लिखते हैं वो उनके ऊपर है, आप ये सवाल उनसे पूछें।
<laughs> आपने कई प्लेटफॉर्म पे आपने काम किया है, सिनेमा हो, सीरियल्स हो या फिर शॉर्ट फिल्म हो। डिजिटल को आप किस तरह देखते हैं और क्या आने वाले समय में हम आपको एक short film sorry web series में हम आपको देख पाएंगे?
शॉर्ट फिल्म ये डि, जो डिजिटल है वो आने, आगे आने वाले समय का आ, सूचक है। आ, और मैंने शॉर्ट फिल्म की है, तीन फिल्में की हैं। तो मैंने मैंने शॉर्ट फिल्में करनी शुरू की, उसके बाद बाढ़ सी आ गई और मैं चाहता हूँ कि ये और यही सोच के किया था कि इस मीडियम को, इस फॉर्मेट को सीरियसली लिया जाए, इसमें प्रोफेशनली काम हो।
जी। हम्म,
जब प्रोफेशनली काम होगा तो दर्शक भी इसको गंभीरतापूर्वक लेंगे और मैं देख रहा हूँ कि धीरे धीरे दर्शक भी जो है इसके साथ जुड़ता जा रहा है और वेब सीरीज़ अब धीरे धीरे बहुत सारे लोग बनाने शुरू हो रहे हैं।
जी।
बस मेरी इल्तिजा है कि वेब सीरीज़ को करप्ट मत कीजिए, इसमें भी उतनी ही प्रोफेशनलिज्म की ज़रूरत है, इसको भी उसी तरीके से उसी सिंसियरिटी के साथ बनाने की ज़रूरत है।
जी। आपकी फर्म movies movies dot com की तरफ से भी कोई पेशकश होने वाली है, कोई वेब सीरीज आए या फिर और भी फिल्में देखें?
देखिए आगे बहुत सारी योजनाएं हैं मूवीज़ डॉट कॉम की और मूवीज़ डॉट कॉम बहुत अच्छा कर रही है वेब पोर्टल की दुनिया में और आगे आने वाले समय में दर्शकों का साथ रहेगा तो हम आगे बहुत सारी चीज़ें करने वाले हैं।
बहुत बहुत शुक्रिया हमसे बात करने के लिए। Thank you so much sir.
Thank you.